नमस्कार बच्चो कैसे हैं आप सब ठीक हैं बच्चो आज हम शब्द अभ्यास मुक्पा पेज नमबर 31-32 करेंगे इसमें चित्र पहचान कर शही शब्द के चारों और गोल घेरा लगाना है ठीक है तो सबसे पहला चित्र है गर्दन तो देखते हैं कहा लिखा है गर्दन तो सबसे पहले पढ़ेंगे तम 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 गर्दन गर्दन टन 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 तन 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 यह चित्र है गर्दन का तो हम गर्दन गर्दन पर बोल घेरा लगाएंगे ठीक है अगला चित्र है सरकस तो हम देखतें कहां लिख्या सरकस पहले हम इन शब्दों को पढ़ेंगे आदरक अदरक अजगर अजगर सरकस तो यहाँ पर हम बोल भेरा लगाएंगे ठीक है? अगला चित्र है बर्तन बरतन बर्तन बचपन बचपन मारहामा बर्हम तो हम बर्तन पर गोल भेरा लगाएंगे बरतन बर्तन अगला चित्र है खटमल तो यह लाइन पढ़ेंगे कासरत पसरत खटमल खटमल शलगम शलगम तो खटमल पर बोल भेरा लगाएंगे अगला चित्र है तरकश हाला चला हलचल दला दला दल दल तरकश तरकश तो हम तरकश पर गोल भेरा लगाएंगे अगला चित्र है पनगट तो इस लाइन को पढ़ते हैं उबटन उबटन पनगट पनगट आजगर अजगर तो हम पनगट पर गोल भेरा लगाएंगे अगला चित्र है शर्बत तो इस लाइन को पढ़ते हैं बरतन बरतन दमकल दमकल शर्बत शर्बत तो यहाँ पर हम बोल भेरा लगाएंगे बच्चों पर नमबर 32 पर हमने हर चित्र के नीचे उसका नाम लिखना है जैसे यह चित्र दिये हुए और इस चित्र के नीचे हमने नाम लिखना है सबसे पहला चित्र है अचकन और यह पहले से लिखा हुआ है अचकन अजकन अगला चित्र है दमकन तो हम पहले क्या लिखेंगे द और उसके बाद म और उसके बाद क और फिर ल अगला चीत्र है अद्रक तो हम पहले क्या लिखेंगे अ अ-द-र-क अद्रक अगला चीत्र है थर्मस तो सबसे पहले हम लिखेंगे थर आगे र उसके बाद म और फिर स थर्मस अगला चीत्र है कट हल तो सबसे पहले हम प और उसके बाद ट उसके बाद ह और लास्ट में ल अब बच्चों इस शब्द को पढ़ेंगे कट हल अगला चीत्र है खट मल अगला चीत्र है बरगद तो सबसे पहले ब उसके बाद र उसके बाद ग और लास्ट में द ठीक है? बरगद बरगद अगला चीत्र है शल्गम तो सबसे पहले श उसके बाद ल ग और लास्ट में म शल्गम ठीक है? अगला चीत्र है मलहम तो सबसे पहले क्या लिखेंगे? म ल ह ह म बलहम तो बच्चों आपने दोनों पेज पूरे करने हैं ओके बाई बाई